नमस्कार, मेरा नाम dr sajjan agarwal है। मैं बच्चों और बड़ों के पेट एंड लीवर रोग विशेषज्ञ हूँ। आज हमारा चर्चा का विषय है foreign body ingestion in children. Foreign body का मतलब बच्चे ने गलती से कोई चीज़ निगल ली हो और वो खाने की नली में चली गई हो। ये समस्या भी हमारे इमरजेंसी में काफ़ी देखने को मिलती है। और जो छोटे बच्चे होते हैं, खासकर छः महीने से लेकर छः साल तक के बच्चे, वो कई बार खेल खेल में ये फॉरेन बॉडी जैसी चीज़ें होती है वो मुंह में रख लेते हैं और गलती से कई बार निगल भी जाते हैं। फॉरेन बॉडी को हम स्पेशली दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक होती है शार्प फॉरेन बॉडी और नुकीली फॉरेन बॉडी। इसका मतलब होता है जैसे कि सुई, नीडल, कोई ऑल पिन, सेफ्टी पिन या चिकन के या फिश के बोन्स, ये क्या नुकीले होते हैं, इनका एक एक एंड नुकीला होता है, इसलिए इनको नुकीला और शार्प फॉरेन बॉडी ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। और दूसरी जो होते हैं वो उनको बोलते हैं हम ब्लंट और जो गोल साइज के होते हैं, जो जिन इन फॉरेन बॉडी में जैसे कि सिक्का, कंचे, बटन बैटरी और मैग्नेट्स, ये सब इत्यादि आते हैं। छोटे बच्चों में ये प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है क्योंकि अगर किसी ने उनको निगलते हुए देखा है तब तो हमें पता चल जाता है, या फिर उस निगलने के बाद बच्चे को सिम्टम्स आते हैं, पेट दर्द के उल्टी होना, कुछ खाना नहीं खाना, खाना अटकना, तब हमें इस ये सस्पेक्ट करना चाहिए कि बच्चे ने गलती से कुछ फॉरेन बॉडी निगल ली है। अब आए तो उपचार, अगर हम उपचार की बात करें तो उपचार को दो भागों में डिवाइड करते हैं। एक होती है घर पे केयर। इस बात पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए कि घर वाले को अगर कि, किसी बच्चे ने गलती से कोई फॉरेन बॉडी निगल ली है तो उसको खाने के लिए कुछ भी ना दे, क्योंकि अगर हमें endoscopy की जरूरत पड़ी तो मिनिमम छः घंटे का हमें खाली पेट रहना बहुत ज़रूरी है, तभी हम बच्चे की endoscopy कर सकते हैं। इसलिए बच्चे को खाने के लिए कुछ भी ना दे। दूसरी चीज़, बच्चे को उल्टी कराने की कोशिश बिल्कुल ना करें, क्योंकि कई बार क्या होता है, फॉरेन बॉडी उल्टी कराने के चक्कर में फॉरेन बॉडी खाने की नली के ऊपरी हिस्से में अटक जाती है और वो ज़्यादा प्रॉब्लम करती है। इसलिए ये दो चीज़ें घर वालों को खास ध्यान रखना है। और तीसरा चीज़ है, बच्चे को जल्द से जल्द किसी ऐसे हॉस्पिटल में ले जाना चाहिए जहाँ पीडियाट्रिक endoscopy की फैसिलिटी अवेलेबल है। अब हम क्या करते हैं, जब भी ऐसे कोई बच्चे आते हैं तो सबसे पहले घर वालों से मालूम करते हैं कि बच्चे ने शार्प ऑब्जेक्ट खाया है कि ब्लंट ऑब्जेक्ट खाया है। शार्प ऑब्जेक्ट्स के केस में ये होता है कि endoscopy हमें जल्द से जल्द करनी होती है, ताकि क्योंकि जो शार्प ऑब्जेक्ट होता है वो खाने की आंतों में घाव कर सकता है, अल्सर कर सकता है, इवन परफोरेशन कर सकता है, मतलब कि खाने की आंत को फाड़ भी सकता है। तो ये एक इमरजेंसी कंडीशन होती है, इसमें इमरजेंसी endoscopy की जरूरत होती है। दूसरी बात, अब अगर बात करें हम ब्लंट ऑब्जेक्ट्स की, तो ब्लंट ऑब्जेक्ट्स में जो बटन बैटरी होते हैं, जो चाइनीज खिलौने में होती है और मैग्नेट्स होते हैं, इनको भी हमें इमरजेंसी endoscopy के द्वारा निकालना होता है, क्योंकि ये भी आंतों में अल्सर्स बना सकती है और आंतों में परफोरेशन कर सकती है। और अगर हम छोटी ब्लंट ऑब्जेक्ट्स की बात करें जो साइज में बहुत छोटे होते हैं, दो सेंटीमीटर से छोटे साइज के होते हैं, इसमें हमें इमरजेंसी endoscopy की जरूरत नहीं होती अगर बच्चे को कोई सिम्टम्स नहीं है, और हम इसमें एक से दो दिन तक endoscopy के लिए इंतजार भी कर सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर किसी बच्चे ने गलती से कोई फॉरेन बॉडी निकली है तो और उसको अगर कोई सिम्टम्स है तो endoscopy की अर्जेंट आवश्यकता है, कोई शार्प ऑब्जेक्ट्स है तो endoscopy की आवश्यकता है, मैग्नेट्स निकला है या बटन बैटरी निकली है तो इमरजेंसी endoscopy की आवश्यकता है। और अगर छोटी कोई राउंड जैसे कंचे हुआ, सिक्का हुआ, तो हम उसमें और उस बच्चे को कोई सिम्टम्स नहीं है तो हम उसमें थोड़ा बहुत इंतजार भी कर सकते हैं। धन्यवाद।